Daily use english words with meaning आज की इस वीडियो में सीखेंगे इन सभी शब्दों का प्रयोग करना। अदर के कई सारे प्रयोग हैं, इसी तरीके से और भी शब्द हैं जैसे on the spot, most of the, to the point, speak highly of. ये सभी रोज बोले जाने वाले शब्द हैं जो आप हमेशा spoken english में रोज बोलचाल में प्रयोग करते हैं। तो इन सभी शब्दों का प्रयोग करना इस वीडियो में सीखेंगे with examples in english and hindi. First है ऑन द स्पॉट। इसका मतलब है उसी जगह या मौके पर ही। मतलब इसका दो मीनिंग है, मतलब एक ही है। सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट, लास्ट में ऑन द स्पॉट लिखेंगे। उन्होंने मौके पर ही उसे हॉस्पिटल ले गया, मतलब किसी का एक्सीडेंट हो गया और आप कह सकते हैं कि उन्होंने उसे मौके पर ही हॉस्पिटल ले गया, मतलब तुरंत ले गया, उसी जगह से ले गया। तो they took him to the hospital on the spot. Ravi ने मौके पर ही निर्णय लिया, मतलब जो बात हो रही थी, जो मीटिंग हो रही थी, मीटिंग में ही उसने निर्णय ले लिया। तो Ravi made a decision on the spot. तो इससे आप sentences बनाते हैं। अगला है मोस्ट ऑफ द। इसका हिंदी मतलब है अधिकतर या ज्यादातर, ऐसे बोला जाता है। इसका भी प्रयोग आप लगभग रोज spoken english में करते हैं। मोस्ट ऑफ द के बाद जो नाउन आएगा वो नाउन प्लुरल आएगा। अधिकतर छात्र मेहनती होते हैं। Most of the students are laborious. अधिकतर लोग भारत में अंग्रेजी नहीं जानते हैं। Most of the people don't know english in India. यहाँ पर देखिए पीपल भी प्लुरल है और स्टूडेंट्स भी यहाँ पर प्लुरल है। इसके बाद प्लुरल ही नाउन आएगा। टू द पॉइंट, इसका मतलब है मुद्दे का या विषयानुकूल। इस तरीके से बोलते हैं, इसे बोलते हैं मुद्दे की बात करो, मुद्दे पर आओ। तो बोलते हैं मैं हमेशा मुद्दे की बात करता हूं, मैं इधर उधर की बातें नहीं करता। I always talk to the point. अब मुद्दे पर आ जाओ, now come to the point. तो इससे आप sentences बना सकते हैं कई सारे। स्पीक हाईली ऑफ, इसका मतलब है कि तारीफ करना। सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब अगर आना रहेगा तो वो आएगा। Speak highly of plus subject होगा। स्पीक यहाँ पर मेन वर्ब है तो टेंस के अनुसार ये कन्वर्ट होगा। वो आपकी तारीफ करता है, he speaks highly of you. Ravi तुम्हारा तारीफ कर रहा है, Ravi is speaking highly of you. तो इससे sentences कई सारे बना सकते हैं जहां पर कॉम्प्लीमेंट की बात करते हैं, जहां पर प्रशंसा तारीफ की बात करते हैं।
एनी मोर मतलब है और नहीं। ये वो सभी शब्द हैं जिसका प्रयोग आप रोज का रोज करते हैं, तो इसका प्रयोग आप करिए, सेंटेंस बनाइए, because the more you practice the better you learn, so you need to focus upon practice. और नहीं, या फिर आप बोल सकते हैं और ज्यादा, जैसे कि मैं इसे और नहीं बर्दाश्त कर सकता, I can not tolerate it any more. Any more मतलब आगे मैं इसे कंटिन्यू नहीं रख सकता, अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो और नहीं खा सकता है, मतलब उससे जितना खाना था उसने खा लिया, उसका पेट भर चुका है, वो अब नहीं खाएगा। He can not eat any more. तो इससे आप sentences बना सकते हैं। जब भी आप आगे कंटिन्यू करना कोई भी काम को नहीं चाहते हैं उससे आप स्टॉप कर सकते हैं एनी मोर बोल करके। एट फर्स्ट साइट मीन्स पहली नजर में, जैसे पहली नजर में प्यार, love at first sight, I fell in love at first sight. तो एट फर्स्ट साइट का मतलब है इस प्रकार से, और इसे सेंटेंस के लास्ट में आप प्रयोग कर सकते हैं। अगला शब्द है फेड अप विद, और मतलब है इससे तंग है। इस प्रकार से मैं इस मोबाइल से तंग हूँ क्योंकि ये मोबाइल बार-बार हैंग करता है, तो मैं इस मोबाइल से तंग हूँ। I am fed up with my phone. Suman अपनी समस्याओं से तंग आ गया है, तो Suman is fed up with his problems. तो यहाँ पर सेंटेंस के लास्ट में नहीं देखना है कि कोई काम किया है या किया गया है, तो वहां पर आप हैज हैव लगाएंगे, ऐसा नहीं है। सेंटेंस के मीनिंग को समझिए कि क्या है, मैं तंग हूं या तंग हो गया हूं, बात एक ही है। अब यूज करते हैं अदर का। अदर का मतलब है दूसरा, दूसरी, दूसरे। अब इसका प्रयोग कैसे करते हैं, इसे subject verb other plus object आएगा। मैं अन्य पेन लेना चाहता हूं, मतलब दूसरा पेन लेना चाहता हूं। I want to take other pen. ये अदर पेन के पहले आया हुआ है और इस पेन को भी इसमें कुछ चेंजिंग ला रहा है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो ये अदर एडजेक्टिव का काम करेगा। मतलब पेन है नाउन और अदर एडजेक्टिव है, तो अदर मतलब आप दूसरा, दूसरी, दूसरे या अन्य भी बोल सकते हैं। वो अन्य कार खरीदेगा, मतलब दूसरा खरीदेगा, वो ये नहीं खरीदेगा। तो सेंटेंस बनेगा he will buy other car, ऐसे बोल सकते हैं। अगला शब्द है अनदर, मतलब है इसका भी दूसरा, दूसरी, दूसरे, लेकिन दोनों के बीच थोड़ा सा डिफरेंस है अदर और अनदर में।
देखिए subject verb another plus noun दोनों का प्रयोग एक ही तरीके से होता है और दोनों एडजेक्टिव ही होता है। लेकिन आप सेंटेंस बनाते कैसे? मुझे एक और पेन चाहिए, मतलब मुझे दूसरा पेन चाहिए। I want another pen, जिससे कि मेरे पास एक पेन है और मैं कहता हूं मुझे एक और पेन चाहिए, मतलब कि मुझे दो पेन लेना है, मैं ये भी रखूंगा और मैं ये भी लेना चाहता हूं, तो यहाँ पर दो हो जाएगा। लेकिन अदर का प्रयोग तब करते हैं जब आपको ये नहीं बल्कि दूसरा चाहिए, मतलब आपने जो पेन लिया है वो नहीं चाहिए, आपको दूसरा चाहिए, तो वहां पर दूसरा चाहिए तो अदर और एक चाहिए, मतलब आप एक नहीं बल्कि दो, दो से ज्यादा आप लेना चाहते हैं, वहां पर अनदर का प्रयोग करते हैं। तुम्हें एक और किताब पढ़ने की जरूरत है, मतलब तुम्हें दूसरा किताब पढ़ने की जरूरत है। You need to read another book और you can say other book. Difference आपको पता चल गया है कि कैसे प्रयोग किया जाता है। अगला शब्द है एनी अदर, मतलब है कोई अन्य। जैसे कि आप बोलते हैं अमन क्लास में किसी भी अन्य लड़के से अधिक शक्तिशाली है। तो सेंटेंस शुरू देखिए कैसे होगा कि अमन शक्तिशाली है, अमन इज स्ट्रॉन्गर। किससे है? जब तुलना करते हैं तो वहां पर आप स्ट्रॉन्ग को स्ट्रॉन्गर करना पड़ेगा और वहां पर देन लगाना पड़ेगा। किससे है? तो किसी भी अन्य लड़के से, तो यहां पर हो जाएगा देन एनी अदर बॉय। कहां पर? क्लास में, in the class. Aman is stronger than any other boy in the class. वो पार्टी में किसी भी अन्य लड़के से या अन्य लड़की से अधिक लंबी थी। वहां पर फीमेल की बात हो रही है, लड़की की बात हो रही है। She was taller than, tall means लंबा, तो यहाँ पर टॉलर हो जाएगा। शी वॉज टॉलर देन, वो लंबी थी, एनी अदर गर्ल, किसी अन्य लड़की से, एट द पार्टी, पार्टी में। अगला शब्द है नो अदर, और इसका मतलब है कोई अन्य नहीं, जैसे कि कोई अन्य लड़का रवि के जितना तेज नहीं दौड़ता है, मतलब कि रवि जो है वो सबसे ज्यादा तेज दौड़ता है, उसके बराबरी में कोई नहीं है। तो नो अदर बॉय, कोई अन्य लड़का, रन्स दौड़ता है, एज फास्ट एज रवि, मतलब नहीं दौड़ता है किसके जितना, तो रवि के जितना, जिसके जितना उसे आप लास्ट में लिखते हैं। कोई अन्य लड़की क्लास में प्रिया के जितना सुंदर नहीं है। नो अदर गर्ल, कोई अन्य लड़की, इज है, कोई लड़की नहीं है, एज ब्यूटीफुल एज सुंदर प्रिया के जितना, इन द क्लास, क्लास में, वर्ग में, कक्षा में, ऐसे आप बोल सकते हैं।
अगला शब्द है अदरवाइज और इसका मतलब है अन्यथा, वरना, नहीं तो, इससे बोलते हैं। इसे क्लाउज, अदरवाइज, फिर क्लाउज का प्रयोग कर सकते हैं। इसे मेहनत करो नहीं तो फेल हो जाओगे, तो सेंटेंस कैसे बनेगा? Work hard otherwise you will get failed, इसे बोल सकते हैं। अंग्रेजी सीखो वरना जॉब नहीं मिलेगा, अच्छी नौकरी नहीं मिलेगा, तो सेंटेंस बनेगा learn English otherwise you will not get a job. तो इसे sentences बना सकते हैं कई सारे अदरवाइज का प्रयोग करके। अगला शब्द है ईच अदर और इसका मतलब है एक दूसरे, जैसे दो लोगों के साथ इसका प्रयोग करते हैं। सब्जेक्ट वर्ब ईच अदर प्रयोग करते हैं, जैसे कि मैं एक दूसरे से बात कर रहा हूँ, मीन्स कि मैं अकेले नहीं हूँ, मैं दूसरे लोगों से प-, बात कर रहा हूँ, तो एक दूसरे के साथ मीन्स कि दो लोग हैं वहां पर, तो सेंटेंस बनेगा I am talking to each other, ऐसे बोलते हैं। वो एक दूसरे से मिला है, he has met each other. तो ऐसे sentences कई सारे बना सकते हैं and you can practice because the more you practice the better you learn. अगला वर्ड है वन अनदर और इसका भी मतलब है एक दूसरे के साथ, लेकिन मोर देन टू होना चाहिए, दो लोगों से अधिक के साथ प्रयोग करते हैं। सब्जेक्ट वर्ब वन अनदर, हम लोग एक दूसरे से बात कर रहे हैं, we are talking to one another. वो एक दूसरे के साथ व्यापार करता है, ही डज अ बिजनेस, वो व्यापार करता है विद वन अनदर, एक दूसरे के साथ, मीन्स मोर देन टू है यहाँ पर, दो लोगों से ज्यादा है बिजनेस हम करते हैं कई लोगों के साथ, कभी उसके साथ कभी उसके साथ, मीन्स बहुत सारे लोगों के साथ मैं करता हूँ, बहुत सारे लोगों से संपर्क है। अगला शब्द है अदर्स और अदर्स का मतलब है दूसरों को, जिसे सब्जेक्ट वर्ब अदर्स का प्रयोग करते हैं। और ये अदर जो है सेंटेंस में एक ऑब्जेक्ट के रूप में आप इसे प्रयोग करेंगे। मैं वहां दूसरों को नहीं जानता हूं, I don't know others there, means आप कह सकते हैं कि ये एक प्रोनाउन के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। रवि दूसरों को कार नहीं देता है, Ravi doesn't give the car to others. To others means दूसरों को और अदर्स मीन्स दूसरा या दूसरे, आप बोल सकते हैं प्लुरल में दूसरे, इस तरीके से प्रयोग करते हैं। अगला शब्द है नो अदर देन मीन्स के सिवाय कुछ और नहीं। आप प्रयोग करने के तरीके देखिए, because you know these words are very popular in spoken English.
Subject, helping verb, main verb, no other than, इसके बाद वी फोर भी आ सकता है, नहीं तो कोई ऑब्जेक्ट आएगा, मीन्स कोई नाउन या प्रोनाउन आएगा। जिससे वो पैसे देने के सिवाय कुछ और नहीं कर सकता है। दैट मीन्स कि वो उससे पैसे तुम ले सकते हो, लेकिन और जो तुम चाहते हो कि मैं कुछ भी और ले सकता हूँ, कुछ और करा सकता हूँ उससे, ये पॉसिबल नहीं है। He can do no other than giving money, इस तरीके से आप प्रयोग कर सकते हैं। प्रिया खाना पकाने के सिवाय कुछ और नहीं कर सकती है, तो सेंटेंस बनेगा प्रिया कैन डू, प्रिया कर सकती है, नो अदर देन कुछ और नहीं, किसके सिवाय, कुकिंग फूड, खाना पकाने के सिवाय। तो इससे आप प्रयोग करके sentences बना सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.